सो हेलो दोस्तों, welcome back to my new video. आज इस वीडियो में हम लोग तीन ऐसे स्टॉक के बारे में बात करेंगे। पिछले कुछ दिनों से ज़बरदस्त बुलिश मोमेंटम दिख रहा था, मगर कोई भी ऐसा बाइंग का सिग्नल इन तीनों स्टॉक्स ने नहीं दिया था। मगर बहुत से लोग होते हैं ना जो सिर्फ मोमेंटम को देखते हुए स्टॉक में बाइंग कर लेते हैं इस उम्मीद से कि शायद से इस बार स्टॉक रिवर्स करेगा, मगर वैसा मोस्ट ऑफ द केसेस में होता नहीं है दोस्तों। तो तीन स्टॉक्स के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट एनालिसिस किया जाए जिसको ज़्यादातर लोगों ने अपने पोर्टफोलियो में जगह दे रखा है। तो एक्चुअली में आगे हमारा किस तरीके का डिसीजन होना चाहिए सारा कुछ डिस्कस करूंगा। पहला स्टॉक हमारे लिस्ट में Garden Reach Ship Builders Engineer Limited. अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए दोस्तों कि ऑल टाइम हाई से स्टॉक में डिसेंट करेक्शन हो चुका है। अगर मैं एग्जैक्टली परसेंटेज वाइज मेजर करूं तो स्टॉक में गिरावट हो चुकी है ऑलमोस्ट 38% का। और जैसा कि मैं अपने हर एनालिसिस वाले वीडियोस में कहता हूं कि जब कोई स्टॉक अपने हायर लेवल से ज़्यादा करेक्शन दिखा देता है, समझिए कि 30, 40, 50% नीचे गिर जाता है, तो उस केस में एक से दो दिन के अंदर रिकवरी आ जाए इसके चांसेस बहुत कम रहेंगे। 100 में से 98 केसेस में आपको ऐसा ही मिलेगा देखने को कि जब कोई स्टॉक अपने हायर लेवल से नीचे गिरता है तो वहाँ पे नंबर ऑफ डेज एक्यूमुलेट होता है स्टॉक, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात आप देखिए कि क्या यहाँ पे एक्यूमुलेशन इनफ हुआ है? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे मिनिमम एक से दो महीने का एक्यूमुलेशन, ये तो मैं मिनिमम कह रहा हूँ, मोस्ट ऑफ द केसेस में तो एक एक साल का साइडवेज हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे लिटिल बिट एक्यूमुलेट करने के बाद स्टॉक ऊपर की ओर मूव किया, मगर हमारे कंडीशंस के हिसाब से यहाँ पे कोई भी बाइंग सिग्नल नहीं था। बहुत से लोगों ने फिर भी खरीद लिया होगा, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, मगर अब यहाँ पे और मत खरीदो दोस्तों, क्योंकि स्टॉक अभी टोटली नेगेटिव प्राइस एक्शन को फॉलो कर रहा है। अननेसेसरली हर एक लेवल पे अगर आप बाइंग करोगे तो आप ही का बाइंग वैल्यू गलत हो जाएगा या फिर अच्छा नहीं उतना रहेगा। अब एक चीज़ बताइए, अगर कोई स्टॉक आपको ये संकेत दे रहा है कि भाई यहाँ से मैं और ज़्यादा नीचे गिरूंगा ऑलमोस्ट 20% 30%, तो फिर परफेक्ट अपॉर्चुनिटी तो वही मिलेगा ना कि 30% के करेक्शन के बाद आप स्टॉक को खरीदो। वहीं पे टॉप लेवल पे स्टॉक को खरीद के बाइंग का जो वैल्यू है वो उसको क्यों हम लोग थोड़ा सा ऊपर का रखेंगे। तो इसीलिए गार्डन रिच जो स्टॉक है ये अगर इन केस यहाँ से नीचे गिरता है ना तो फिर विद इन फ्यू डेज आपको ये स्टॉक 1500 के लेवल पे मिलेगा, और 1500 का ब्रेकडाउन हुआ तो फिर डायरेक्टली ये 1200 के लेवल पे मिलेगा। तो नीचे में स्पेस बहुत ज़्यादा है स्टॉक को मूव करने के लिए। एक एक Support लेवल के ब्रेकडाउन के बाद बड़े-बड़े डाउनफॉल यहाँ पे एक्सपेक्ट किए जा सकते हैं। तो इस केस में यहाँ पे थोड़ा सा स्टॉक को अभी के लिए साइड में रखना है, ठीक है, क्योंकि एज सच यहाँ पे कुछ बुलिश बिहेवियर भी नहीं दिख रहा है। ऐसा भी नहीं है भाई कि हाँ भाई स्टॉक में अग्रेसिव बाइंग स्टार्ट हो गया बिग प्लेयर्स के द्वारा। तो बेहतर यही रहेगा कि स्टॉक को अभी थोड़ा सा साइड में रखेंगे, क्योंकि अभी यहाँ पे समय लगेगा स्टॉक को रिवर्स करने में, और जब समय लगेगा तो एग्जैक्टली मैं एक वीडियो ज़रूर अपलोड कर दूंगा जब प्रॉपर बुलिश सिग्नल हम लोगों को मिलेगा। मगर अभी के लिए एज सच कोई भी यहाँ पे बुलिश प्राइस एक्शन नहीं बन रहा है। अगर इन केस बीच-बीच में सडन बाइंग स्पाइक आता भी है तो उसको आपको इग्नोर करना है दोस्तों इस तरीके से, और वहाँ पे जल्दबाजी में स्टॉक में बाइंग नहीं करना है। अब चलिए बढ़ते हैं अगले स्टॉक की ओर हमारे लिस्ट में एंजल वन लिमिटेड। अब मुझे याद है कि इस स्टॉक को हम लोगों ने बाई किया था 2320 के ब्रेकआउट के बाद, क्योंकि ये स्टॉक का रीसेंट रेजिस्टेंस लेवल था और हम लोगों ने क्या एनालिसिस किया था कि चलो भाई बेस में स्टॉक ने अच्छा खासा कंसोलिडेट किया तो समहाउ ये 2018 का जो लेवल है ये स्टॉक का बेस बन चुका है एंड ये प्रॉपर ब्रेकआउट हो चुका है 2320। इस उम्मीद से हम लोगों ने स्टॉक को बाई किया था और हमारा रीसेंट रेजिस्टेंस लेवल भी यही था 2771। अगर आप मेरे पुराने व्यूअर हो तो आपको पता होगा ये सारे लेवल्स के बारे में पहले से ही। देखिए मैं स्टॉक्स का लेवल हर दिन नहीं अपडेट करता हूँ, सिंपली पुराने लेवल्स मेरे बनाए हुए हैं और, और उन्हीं लेवल्स के बीच में स्टॉक्स ट्रेड करते हैं। अब देखिए इस लेवल से ही मेन स्टॉक में करेक्शन स्टार्ट हुआ। अब ऐसा नहीं है कि यहाँ पे कोई रॉकेट साइंस है या फिर अचानक से ये लेवल मैंने ड्रॉ कर लिया। सिंपली आप देखोगे तो ये एक रेजिस्टेंस है एंड इसी के हिसाब से मैंने यहाँ पे एक लेवल ड्रॉ किया और आप देखिए तो वहीं से स्टॉक में फिर से करेक्शन हो रहा है। स्टॉक अपने रेजिस्टेंस लेवल को डायरेक्टली फ्लो में ब्रेकआउट नहीं देता है मेजॉरिटी केसेस में। वहाँ पे या तो स्टॉक को कंसोलिडेट होना होगा या फिर स्टॉक वहाँ पे रीटेस्ट करेगा। तो यहाँ पे कंसोलिडेशन तो हुआ मगर धीरे धीरे करके ये नीचे की ओर गिर गया। तो यहाँ पे हम लोग बैठे हुए थे कि भाई ब्रेकआउट मिलेगा तो हम लोग खरीदेंगे स्टॉक को, मगर ब्रेकआउट मिला ही नहीं तो हम लोग यहाँ बैठे रह गए, हम लोगों ने खरीदा नहीं स्टॉक को। तो यहाँ पे तो हम लोग बच गए ट्रैप होने से। अब यहाँ पे देखिए धीरे धीरे करके ये नीचे की ओर गिर रहा है, तो रीसेंट Support लेवल वही हो जाएगा जो पहले स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया था, यानी 2320। अब यहाँ पे इसको आपको नोट करना है, स्टॉक अगर इन केस 2320 के लेवल पे कोई बुलिश बिहेवियर दिखाए तो वेल एंड गुड, वहां पे आप बाइंग कर सकते हो। और अगर इन केस इस लेवल का भी ये ब्रेकडाउन करता है तो फिर एज यूजुअल ये स्टॉक बढ़ के आ जाएगा 2018 के लेवल पे, जो कि बेस हम लोगों ने यहाँ पे ड्रॉ किया था। देखिए 2018 के लेवल का ब्रेकआउट करके दोबारा से बड़ा करेक्शन दिखा दे, इसके चांसेस तो मुझे बहुत कम लग रहे हैं एंजल वन के स्टॉक में। तो इसीलिए समहाउ हम लोगों ने तो एक तरीके से बॉटम पे ही स्टॉक को खरीदा है। देखिए बहुत से लोगों ने तो यहाँ खरीदा है, यहाँ खरीदा, मगर हम लोगों ने कहीं ना कहीं यहाँ पे खरीदा। तो आप कंपेयर कीजिए कि ऑल टाइम हाई से फिर भी आपने डिसेंट डिस्काउंट का फ़ायदा उठाया है। अब अगर दोबारा ये नीचे गिर जाए तो ठीक है, दोबारा से यहाँ पे बाइंग आप कर सकते हो। तो मार्केट का कंडीशन ऐसा अनसर्टेन हो गया जिसके चलते ये नीचे गिर रहा है, नहीं तो जिस हिसाब से स्टॉक में स्ट्रेंथ बिल्डअप हो रहा था ज़्यादा चांसेस थे कि ये स्टॉक रेजिस्टेंस पे कंसोलिडेट करके उसका ब्रेकआउट दे देता। मगर चलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम लोग तो कंफर्मेशन का इंतज़ार कर ही रहे थे रेजिस्टेंस पे, जिसके चलते हम लोगों ने बाइंग भी नहीं किया टॉप लेवल पे। अब अगर इन केस स्टॉक नीचे गिरे तो 2018 एकदम बॉटम लेवल है ये स्टॉक का एंड 2320 ये स्टॉक का रीसेंट Support लेवल है। अब आप कमेंट करके बताइए कि एंजल वन के स्टॉक को आपने पर्सनली किस लेवल पे बाई किया है जब ये नीचे से रिवर्स कर रहा था तब।
अब लास्ट स्टॉक हमारे लिस्ट में S R F limited, nothing unusual stock अपने रेजिस्टेंस लेवल से नीचे की ओर गिर रहा है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो ये स्टॉक का इंपॉर्टेंट कंसोलिडेशन जोन है और ये इस बार ही नहीं, इनफैक्ट पिछले तीन साल का ये कारनामा चल रहा है कि सपोर्ट से उठता है, रेजिस्टेंस से नीचे गिर जाता है। तो अभी सिंपली मार्केट के कंडीशन को हम लोग यहाँ पे ब्लेम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पहले भी जब बाजार बुलिश था, न्यू ऑल टाइम हाई का क्रिएशन हो रहा था, उस बीच भी एसआरएफ का स्टॉक इसी जोन में ट्रेड कर रहा था। अभी भी सेम बिहेवियर रेजिस्टेंस से नीचे गिरता हुआ दिख रहा है। तो अगर इन केस ये गिर के इस Support लेवल पे आता है तो ये एक परफेक्ट बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगा फॉर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स। वो लोग यहाँ पे बाई करके यहाँ सेल कर सकते हैं एंड लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए भी ये एक परफेक्ट बाइंग लेवल रहेगा। तो चलिए टोटल दो सॉरी तीन स्टॉक्स का हम लोगों ने डिटेल्ड टेक्निकल एनालिसिस किया। देखिए कुछ स्टॉक्स हैं जो मार्केट के कंडीशन के हिसाब से नीचे गिर रहे हैं, जैसे कि आप एंजल वन को देख लो, वहाँ पे स्ट्रेंथ का बिल्डअप हो रहा था, ठीक है, अगर मार्केट नॉर्मल रहता तो शायद से ब्रेकआउट मिल जाता, मगर एसआरएफ तो अपने नॉर्मल प्राइस बिहेवियर को फॉलो कर रहा है। एंड गार्डन रीच शिप जो आप देखोगे ये तो ऑलरेडी अपने ऑल टाइम हाई से पहले ही नीचे इतना गिरा गिर चुका है। यहाँ पे एज सच कोई बाइंग का तो सिग्नल मिला ही नहीं, तो फिर हम लोग खरीदेंगे कैसे? जब एक प्रॉपर सिग्नल मिलेगा, जब बुल्स का सिग्निफिकेंस हम लोग को दिखेगा स्टॉक के चार्ट में, तब ज़रूर एक वीडियो में अपलोड करूंगा। हालांकि अभी तो ऐसा कुछ कंडीशन हम लोग को नहीं मिल रहा है देखने को। तो चलिए टोटल तीन स्टॉक्स को हम लोगों ने डिस्कस किया। अब अगले वीडियो में कुछ ऐसे स्टॉक्स को मैं डिस्कस करूंगा जिन्होंने आज के मार्केट के कंडीशन के हिसाब से अपने सपोर्ट का ब्रेकडाउन कर दिया है, तो एक मेजर करेक्शन वहां पे एक्सपेक्ट किया जा सकता है। तो चलिए मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Okay then, bye bye.